ॐ कस्त्वा युनक्ति स त्वा युनक्ति कस्मै त्वा युनक्ति तस्मै त्वा युनक्ति कर्मेण वा वेशां वामः।
नमस्ते जी, वैदिक राष्ट्र में आपका स्वागत है। आज हम यजुर्वेद के प्रथम अध्याय के छठे मंत्र का व्याख्या लेकर आए हैं आपके लिए। यह कल्याण के मार्ग पुस्तक से ली गई है। कल्याण के मार्ग पुस्तक के लेखक और इस लेख के लेखक हैं वैदिक विद्वान डॉक्टर अशोक आर्य गाजियाबाद से। हम लगातार आपके लिए वेद और वेद के सिद्धांतों से संबंधित वीडियोस लेकर आते हैं। वेद प्रचार के इस कार्य में हमारा सहयोग करें और हमारे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन की घंटी को दबा दें, अपने कीमती सुझाव कमेंट करना ना भूलें। आइए विषय की ओर चलते हैं। सत्य से ही कल्याण संभव है। परमपिता परमात्मा सबको सत्य बोलने की प्रेरणा देते हैं। सत्य से ही दोनों लोगों का कल्याण होता है। इस सत्य को प्रतिष्ठित करने के लिए ही हम उदार बने, क्रियाशील बने। यह बात इस मंत्र में इस प्रकार उपदेश कर रहा है। मंत्र इस प्रकार है।
ॐ कस्त्वा युनक्ति स त्वा युनक्ति कस्मै त्वा युनक्ति तस्मै त्वा युनक्ति कर्मेण वा वेशां वामः।
इस मंत्र में जो हो गत मंत्र के सत्यव्रत लेने का प्रभु ने आदेश जो दिया था, इस मंत्र में भी चार बिंदुओं के माध्यम से सत्य बोलने की ही प्रेरणा मिलती है। सत्य से स्वर्गिक आनंद मिलता है। प्रथम परमपिता परमात्मा सबको सुख देने वाले हैं तथा प्रभु का मानना है कि संसार में सब सुखों का आधार सत्य भाषण ही है। इसीलिए वह इस जगत के प्राणी को सत्य भाषण के लिए ही प्रेरणा दे रहे हैं। कह रहे हैं कि हे जीव, तूने सुखों की कामना करनी है, जीवन में सदा सुखी रहना है, स्वर्गिक आनंद को पाना है तो निश्चित ही तुझे सत्य की शरण में जाना है, सदा सत्य बोलना है, सत्य का आचरण करना है। इस सत्य को धारण किए बिना, सत्य आचरण किए बिना तुझे कभी भी सुख के, कभी स्वर्ग के रूपी आनंद के दर्शन नहीं होंगे। यह सत्य ही है। इसके पालन से, जिसे अपनाने से मानव को वैसा ही आनंद प्राप्त होता है जिसे स्वर्गिक आनंद के रूप में जाना जाता है। यह वही कारण है कि प्रभु सदा ही तुझ जीव को इस सत्य का आचरण करने के लिए, सत्य बोलने के लिए सदा ही प्रेरित करते हैं। दूसरी प्रेरणा, सत्य से प्रेय व श्रेय की सिद्धि। मानव जीवन के दो मार्ग बताए गए हैं, प्रेय मार्ग और श्रेय मार्ग। इन दो मार्गों में से किसी एक मार्ग पर मानव को निश्चित ही चलना होता है। मानव का अंतिम उद्देश्य सम्मानित जीवन पाने का होता है, जिसे श्रेय मार्ग कहा जाता है। इस सम्मानित जीवन को पाने के लिए उसे ऐसे कार्य करने होते हैं जिसे जनहित होता हो। इन जनहित के कार्यों में दान देना, पुण्य करना, दीन दुखियों की सहायता करना, दूसरों के कष्टों को अपना कष्ट समझकर उसे दूर करने का प्रयत्न करना ही प्रमुख साधन है। वैशेषिक दर्शन सत्य को ही धर्म मानता है। इस दर्शन में कथन किया गया है कि जब हम सत्य का आचरण करते हैं तो हम धर्म के मार्ग पर चल रहे होते हैं। सत्य का अभ्युदय मार्ग है, सत्य उत्थान का मार्ग है, सत्य प्रगति का मार्ग है, सत्य उन्नति का मार्ग है। सत्य का आचरण करने कभी भी संकट का सामना नहीं होता, क्योंकि सत्य आचरण से कोई शत्रु नहीं होता, उसका कोई लड़ाई झगड़ा कलह कलेश करने वाला नहीं होता। इसीलिए सत्य भाषण करने वाला सदा ही ऊपर उठता है, उन्नति की सीढ़ियों को प्राप्त करता है, निश्रेयस भी सत्य से सिद्ध होता है।
मंत्र भी कहता है कि हे जीव, वह प्रभु तुझे कर्मों में व्याप्त कर तुझे उत्कृष्ट लोकों की प्राप्ति के लिए सत्य बोलने तथा सत्य आचरण करने के लिए प्रेरित करते हैं। तृतीय, कर्म में लगे रहना ही सत्य है। जहाँ सत्य भाषण को सत्य कहा गया है, वहीं अब भी कहा गया है कि सत्य के मार्ग पर चलना भी सत्य कर्म ही है। इस बात को परमपिता परमात्मा ने परिवार के साथ जोड़कर कहता है, क्योंकि पिता जानते हैं कि यदि परिवार उत्तम होगा तो संतान भी उत्तम होगी। माता पिता सत्य का आचरण करेंगे तो उनकी संतान भी सदा सत्य बोलने वाले ही होगी, सदा सत्य मार्ग पर आचरण करने वाली, चलने वाली ही होगी। इसलिए परिवार के मुख्य अंग, परिवार के आधार स्तंभ अर्थात पति और पत्नी को पिता उपदेश करते हुए कह रहे हैं कि हे परिवार के आधार स्तंभ पति और पत्नी, आप दोनों में कर्म सदा कर्म में लिप्त रहो, कुछ ना कुछ करते रहो, किंतु जो भी करो वह सत्य पर आधारित करना चाहिए। सत्य कर्म ही तुम्हारा उद्धार करेंगे। तू जान के सत्य क्या है, निरंतर कर्म करते ही रहना सत्य है। जब तुम कर्म करते हो, पुरुषार्थ करते हो, मेहनत करते हो, तो निश्चित ही तुम सत्य मार्ग पर चल रहे हो। कर्म के उल्टा होता है अकर्म, आलस्य, अकर्मण्यता। जो व्यक्ति मेहनत नहीं करता, पुरुषार्थ नहीं करता, कर्महीन होता है, वह व्यक्ति सत्य के आचरण से दूर होता जाता है। क्योंकि जब कोई व्यक्ति मिला हुआ कार्य अपने आलस्य स्वभाव से प्रमादी होने के कारण कर्तव्य कार्य को पूर्ण नहीं करता, अपने कर्तव्यों का वहन नहीं करता, तो उसे अपने सत्याचरण असत्याचरण को छुपाने के लिए वह झूठ का आश्रय लेता है। इस झूठ के कारण उसे अनेक बार अपमानित होना होता है पड़ता है, प्रताड़ित होना पड़ता है, लड़ाई झगड़ा, ग्रह कलेश का सामना करना पड़ता है। इसलिए हम सदा पुरुषार्थी बने, जो सत्य मार्ग से ही संभव है। निरंतर गमन करते रहना, निरंतर कार्यशील रहना को ही आत्मा कहते हैं। जो व्यक्ति पुरुषार्थ ना कर आलसी बना रहता है उसे आत्महीन माना जाता है, कहा जाता है कि उसकी आत्मा मर गई। कर्म ही क्रिया है, पुरुषार्थ ही आत्मा का आध्यात्मिक स्वभाव है, कर्म ही आत्मा का स्वभाव है। जो ही हम क्रियाशील हो जाते हैं, कर्महीन हो जाते हैं, तो ही हमारा आत्म तत्व नष्ट हो जाता है, आत्मा मर जाती है। विशालता में ही सत्य स्थित है। किसी व्यक्ति के व्यापक व्याप्त करने के लिए, किसी आप को उदार बनाने के लिए, उदार मनोवृत्ति को अपनाने के लिए, धारण करने के लिए परमपिता परमात्मा आप सबको यह प्रेरणा दे रहे हैं कि जब हमारी मनोवृत्ति संकुचित हो रही जाती है, छोटी हो जाती है, तो इस प्रकार की वृत्ति में असत्य आ जाता है, असत्य मिल जाता है, इसका समावेश हो जाता है। इसीलिए सत्य मनोवृत्ति धारण करने की प्रभु प्रेरणा करते हैं। प्रभु का कहना है कि जब हमारा हृदय विशाल होता है तो हमारे हृदय अंदर के अंदर पवित्रता आती है। जहाँ पवित्रता होती है वहीं सत्य का निवास होता है। अतः हमें अपने हृदय को पवित्र मार्ग पर लाने के लिए हृदय को विशाल बनाना होगा, जो सत्य पथ का अनुगामी बनने के लिए प्राप्त होगा। इस मंत्र के दो भाग हैं। सत्य स्वरूप की प्रेरणा देने के स्रोत प्रभु के गुणों तथा सुख स्वरूप अर्थात सुख को देने वाले वह प्रभु सदा से ही सुप्रसिद्ध रहे हैं। वह स्वयंभू भी हैं। सत्य पर चलने के कारण उन्हें सत्य स्वरूप भी कहा जाता है। ऐसे प्रभु समग्र संसार को सदा सत्य पर चलने की प्रेरणा करते हैं। दूसरा, हम पुरुषार्थी बने। प्रभु की इच्छा है कि हम जगत सुखमय हो, इस संसार में सब प्राणी सुख से रहें। इतना ही नहीं, वह चाहते हैं कि प्रत्येक प्राणी का परलोक भी सिद्ध हो, उत्तम हो। इस सब के लिए वह पिता इसके लिए प्रेरित करते हैं। आदि खंड में ही प्रभु ने कहा है कि सत्य को प्रतिस्थापित करने के लिए हम निरंतर कर्म में रत रहें, क्रियाशीलता, पुरुषार्थ, उदारता के व्यवहार को अपनावें।
ओम। प्रस्तुत लेख के लेखक हैं वैदिक विद्वान डॉक्टर अशोक आर्य गाजियाबाद से। इस तरह के अन्य वैदिक लेखों के लिए, प्रेरणादायक कहानियों के लिए, महापुरुषों के जीवन प्रसंगों के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन की घंटी को दबा दें। साथ ही साथ अपना कीमती सुझाव कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद।